YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
तो वहीं कर्नाटक में बीजेपी की हार पर मायावती और तेजस्वी यादव ने खुशी जाहिर करते हुए बीजेपी पर जमकर निशाना साधा है।
कर्नाटक स्टेट में जो भी कुछ हुआ है या कर्नाटक स्टेट से पहले कुछ और राज्यों में भी जो कुछ भी हमें देखने के लिए मिला है, तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि वो सब जो केंद्र की सरकार है और ख़ास तौर से बीजेपी एंड कंपनी के लोगों का, और उसमें भी जो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं श्री अमित शाह और देश के प्रधानमंत्री तो श्री नरेंद्र मोदी की मिली भगत से हुआ है, तो इसमें कोई शक शुबा है ही नहीं। जो भी कुछ हो रहा है तो ये इनकी मिली भगत से हो रहा है और ये लोग हर प्रकार के हथकंडे इस्तेमाल करके तो ज़बरदस्ती यानी कि अल्पमत में भी होते हुए तो अपने आप को बहुमत दिखाते हुए तो ये लोग पूरे देश की हर स्टेट की असेंबली में कब्जा करना चाहते, जबरन कब्जा करना चाहते हैं। और इसके लिए इन्होंने सेंटर में सरकारी मशीनरी का बड़े पैमाने पर दुरुपयोग किया। कर्नाटक में भी इन्होंने काफ़ी दुरुपयोग किया है।
करने के लिए फ्लोर टेस्ट कराने का जो आदेश दिया, इसके लिए हम सुप्रीम कोर्ट को धन्यवाद देते हैं। नहीं तो ये लोग तो खुले तौर पे गुंडागर्दी पे आ गए थे। और हम अपील करना चाहेंगे, जो भी नई सरकार बनेगी, जो जिन जिन लोगों ने ये काम किया है उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई करे, उनको हिरासत में लेने का काम करे, ताकि सभी लोगों के लिए एक सबक बन करके ये सामने आने का काम हो।
होना चाहिए।
एफआईआर ही नहीं बल्कि तुरंत हिरासत में लेना चाहिए, because evidence है, लोगों ने आंखों से देखा है, कानों से सुना है किस प्रकार से लोगों को दबाव दे रहे हैं, धमकाया जा रहा है, प्रलोभन दिया जा रहा है, तो उसके लिए सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। और हमने राहुल गांधी जी को भी हमने मैसेज भेजा है, उनको कॉन्ग्रेचुलेट किया है।